हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ क्राउन व्हील पिनियन को, यानी डिफरेंशियल गियर को कैसे इजी वे में असेंबल करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले हम ले लेंगे differential worm for gear kit. इसके सारे पार्ट्स अवेलेबल है। देखिए यहाँ पर ये डिफरेंशियल हाउसिंग हो गया और मैंने आपको रियर एक्सल शाफ्ट गियर है ये, इसके वॉशर को हम असेंबल कर रहे हैं। ये जो वॉशर की कट वाली प्लेस है ना, ये रियर एक्सल शाफ्ट गियर की तरफ ही रहेगी। वो इसलिए क्योंकि ऑयल ल्यूब्रिकेशन के लिए यूज़ किया जाता है इसको। तो सबसे पहले हम वॉशर डाल करके थोड़ा सा ऑयल डाल देते हैं उसमें, ताकि ये स्मूथली वर्क करे। मतलब फ्रिक्शन रहेगा ना, अगर अपन उसमें ऑयल नहीं डालेंगे तो फिर ये घूमने में थोड़ा सा प्रॉब्लम करेगा। तो हमने इसमें ऑयल डाल दिया। देन अब हम स्पाइडर में वेबल पिनियन को, चार बेवल पिनियन होते हैं इसके, इसके बेवल पिनियन को असेंबल करेंगे। Then spherical washer लगाएंगे इसको। एंड देखिए इजी बहुत है दोस्तों, समझने की बात है बस। स्पेरिकल वॉशर लगा करके complete bevel pinion and spider को उठा करके देन इस पर डिफरेंशियल गियर पर रख देंगे इजीली। वो जो नीचे के रियर एक्सल शाफ्ट गियर से बेवल पिनियन क्या होगा, कनेक्ट हो जाएगा। तो एक घुमाइएगा, चार बेवल पिनियन घूमेंगे। देन हम दूसरा रियर एक्सल शाफ्ट गियर उठाएंगे, थोड़ा सा ऑयल यूज़ कर लेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि वाशर की कट वाली प्लेस हमेशा रियर एक्सल शाफ्ट गियर की तरफ ही रहेगी। फिर से मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, ये देखिए, ये रियर एक्सल शाफ्ट गियर की तरफ ही रहेगी, है ना। गलती से हाउसिंग की तरफ ना हो, क्योंकि नहीं, अगर हाउसिंग की तरफ हो गया तो सीज कर जाएगा। देन मैं आपको ऊपर वाला हाउसिंग इसका अपन फिट करते हैं, सीरियल नंबर मैच कर करके। इसका सीरियल नंबर टू वन ई यानी 2021 का है, ये मई महीने का डिफरेंशियल हाउसिंग है। एंड हम इसके बोल्ट को टाइट करते हैं, चूँकि हम नया डिफरेंशियल हाउसिंग यूज़ कर रहे हैं एंड कम्प्लीटली नया worm for gear kit use कर रहे हैं दोस्तों। तो इसमें सबसे बड़ा आ, मतलब बात यह है कि इसमें सब जब स्टैंडर्ड है तो इसको चेक करने की ज़रूरत नहीं है। वैसे आप चेक कर सकते हैं ये आपका बेवल पिनियन फ्री घूम रहा है कि नहीं घूम रहा है। उसके बाद दोस्तों हम डिफरेंशियल हाउसिंग के सारे बोल्ट को टाइट कर लेंगे। देन अब हम चलेंगे क्राउन व्हील पिनियन की तरफ। जो डिफरेंशियल हाउसिंग में क्राउन व्हील पिनियन को भी मतलब फिट किया जाता है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको इसका सीरियल नंबर दिखा दूँ। ये देखिए टाटा का हमारा क्राउन व्हील है। इसका सीरियल नंबर से ये, इसके सीरियल नंबर, ये किस प्लांट में बना है, क्या इसका गियर रेशियो है, कौन से ईयर में मैन्युफैक्चर, ये सब चीज़ पता चल जाता है इसके सीरियल नंबर से दोस्तों। तो हम इसके सीरियल नंबर को पहले क्राउन व्हील को डिफरेंशियल हाउसिंग के ऊपर रखेंगे, जबकि इसके होल्स जो बोल्ट के होल्स है वो नीचे की साइड है, तो हम उसको थोड़ा सा सेंटर करके नीचे की साइड से इसके बोल्ट को देखिए मैं टाइट कर रहा हूँ। टाइट इसके नीचे की साइड से इसके बोल्ट के होल्स को टाइट करके देन इसको पलट लेंगे एंड इसमें सारे बोल्ट लगा करके इसको टाइट कर लेंगे दोस्तों इजी में। देखिए हम इसमें सारे बोल्ट लगा देते हैं एंड सारे बोल्ट लगाने के बाद हम इसको टाइट कर लेंगे दोस्तों।
सारे बोल्ट को। इसी तरीके से हमने इसमें सारे बोल्ट लगा लिए हैं और हमने इसको कम्प्लीटली लगभग टाइट कर लिए दोस्तों। एंड अब हम चलते हैं पिनियन की फिटिंग की तरफ। देखिए बहुत ईजी है दोस्तों, ये पिनियन के सारे पार्ट्स रखे हैं। टेपर रोलर बैरिंग है, बैरिंग कैप है, चेकनेट कैप है और साइड का सारा चीज़ अवेलेबल है यहाँ पर, फ्लैंज वगैरह सब कुछ है। ये हमारा पिनियन फिटिंग का प्लेस है दोस्तों। नीचे एक कॉलर दिख रहा है जिसमें बैरिंग का जो छर्रा रहता है उसको बैठाते हैं अपन, उसको सिलेंडर रोलर बैरिंग बोलते हैं हम लोग अपनी भाषा में, टाटा मोटर्स की भाषा में, है ना। वो छर्रा को बैठाते हैं। इस छर्रा को देखिए हमने कम्प्लीटली बैठा दिया है दोस्तों। इजी है अगर करना चाहो तो, कोई मुश्किल बात नहीं है इसको करने में, लेकिन समझने का बात है। Then अब पिनियन के अंदर एक टैपा रोलर बैरिंग जो पिनियन का होता है उसको अपन फिट कर लेंगे। फिट करने के बाद कंप्लीट पिनियन को उठा करके, जहाँ पर देखिए पिनियन के नीचे एक कॉलर लगा है, उसको उठा करके सीधे जहाँ पर हमने छर्रा बैठाया था उसमें डाल देंगे। Then इसके चेकनट को खोल लेंगे अपन। चेकनट को लगाने से ये फ़ायदा होता है जब बेरिंग ठोकते समय इसके थ्रेड नहीं मार खाते हैं, तो इसलिए चेकनट को लगा लिया जाता है। Then हम बियरिंग अभी ठोके थे, अब उसके रेसर को ठोक रहे हैं। तो इसी तरीके से हमने रेसर को ठोक लिया है दोस्तों, मतलब फिट कर लिया है रेसर को। एंड सिम जो होगा उस सिम को डाल देते हैं अपन। उसके बाद एक रेसर और होगा बीच में लगता है ये पिनियन के, इसको भी डाल लेते हैं। एंड एक रिंग है इसके बाद जो डलेगा दोस्तों, वो रिंग को अपन इसमें डाल लेते हैं। एंड रिंग डालने के बाद सिंपल है, अब दूसरा कॉलर जाएगा, क्योंकि बेयरिंग तो पहले जा नहीं सकता है, इसलिए अब क्या है दूसरा कॉलर जाएगा। पहले बेयरिंग गया, then collar गया, उसके बाद फिर कॉलर जा रहा है, then bearing जाएगी। बस ये सिंपल लॉजिक है। और ये इसके बाद crown समझिए आपका असेंबल हो गया डिफरेंशियल। ये हमने कॉलर को ठोक लिया, अब बियरिंग है, बियरिंग को हम इसको ईजिली मतलब इसमें फिट कर लेते हैं। थोड़ा सा इसको हथौड़े से मतलब फिट करना पड़ता है, है ना। तो इसका चूँकि मतलब जो बियरिंग का जाली थोड़ा लूज है, इसलिए हम लोग पेचकस के हेल्प से इसको ठोक रहे हैं ताकि इसका छर्रा बाहर ना निकले। Then dust cover वाला एक प्लेट होता है वॉशर के साथ, उसको अपन लगा लेंगे। अब डस्ट कवर वाला प्लेट को लगाने के बाद अपन फ्लैंज को लगा करके चेकनेट टाइट कर लेंगे। यहाँ पर से अभी इसके ये चेकनेट है, ये पहले चेकनेट को अपन इसको टाइट करेंगे, बड़े वाले चेकनेट को। ये फ्री जाना चाहिए दोस्तों, अगर ये फ्री नहीं गया, अगर टेपर चढ़ गया तो फिर आपको प्रॉब्लम हो जाएगा, इसलिए बिल्कुल फ्री। ये हमने चेकनेट को टाइट कर लिया है एंड फ्लैंज को लगा रहे हैं, फ्लैंज को भी हमने टाइट कर लिया है चेकनेट के साथ। और crown की crown को कम्प्लीटली अपोजिट की तरफ पलट दिया है, अब किसी ऐसे जगह में जिसमें crown के पोजीशन को नीचे की तरफ आ जाए। Then हमने जो crown व्हील पिनियन असेंबल किया था दोस्तों, वो उसको यहाँ पर लाते हैं। हमने उसको टाइट कर रखा है, उसमें दो बैरिंग हमने ठोक लिया है, मतलब बैरिंग इसमें आ गया है। एंड दोस्तों इसी तरीके से इसके टोटल जो कैप है, बेयरिंग के कैप, सबसे पहले तो कैप लगा लेंगे रेसर के साथ। ये रेसर है ये अपना, है ना, इसको रेसर का, इसको रेसर को लगाने के बाद दोस्तों हम जो चेकनेट का कैप आता है उस चेकनेट के कैप को अपन इस पर लगाएंगे, ठीक है। ये कैप को हमने लगा लिया है यहाँ पे, then cap को टाइट भी कर लिया। अब चेकनेट फंसाते हैं साइड वाला, ये साइड वाला चेकनेट को अपन टाइट कर लेते हैं। जितनी इसकी थ्रेड है उतना तो एटलीस्ट इसको टाइट कर ही दें। और then अपन दूसरी साइड चलते हैं, ये तो टाइट है, हो जाएगा। Then अपन दूसरी साइड अगर जाते हैं, दूसरी साइड भी वही प्रोसेस था, रेसर को फंसाएंगे, then bearing cap को लाएंगे और चेकनेट को टाइट करेंगे, ठीक है। ये देखिए हमने इसको कर लिया। अब यहाँ से मेन काम शुरू होता है बैकलेस सेटिंग। बैकलेस जो एडजस्टिंग है ना, उस बैकलेस उसको बोलते हैं कि crown wheel and tail pinion के बीच की जो गैप है उसको बैकलेस सेटिंग बोलते हैं। वो 0.2 से 0.23 या 26 के बीच में रहेगा, ठीक है। यही इसका बैकलेस सेटिंग है, मतलब ये crown pin pinion, crown wheel and tail pinion के बीच का जो गैप है 0.2 से 0.23 तक रहेगा, इसी को बैकलेस सेटिंग बोलते हैं। तो इसी तरीके से हमने इसको सेट कर लिया है उतना पे। Then इसी तरीके से हमारा crown wheel and pinion easily set हो गया है। मैं आपको घुमा करके दिखाता हूँ, है ना दोस्तों। और इसके चाल को भी मैंने चेक कर लिया है, आप लोग भी उतना ही रखिएगा। एंड हम एक बार इसको ग्रीस लगा करके चेक करते हैं कि इसके पिनियन के तीत कितना, मतलब टेल पिनियन में क्राउन व्हील का तीत कितना टेल पिनियन में टच कर रहा है। तो ये देखिए ये कम्प्लीटली पूरा टच कर रहा है दोस्तों। तो इसी तरीके से हमारा ये crown wheel crown differential gear complete होता है। कुछ नहीं है, बस खाली इस वीडियो को देखिए और ईजिली समझिए और इसको कंप्लीट करिए। तो इसी तरीके से ये हमारा कंप्लीट होता है। तो बने रहिए हमारे YouTube channel the mechanical tricks पर। Thank you दोस्तों।